Cooking Fun में स्वागत दोस्तों, आज मैं आपके लाया हूँ special recipe chilli paneer. Chilli paneer आप लोगों ने मार्केट में खाया होगा, ये खाने में बहुत ही टेस्टी और लाजवाब लगती है। लेकिन क्या आपको पता है कि जो आप मार्केट वाली चिली पनीर खाते हैं वो हमारे सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसानदायक होती है, क्योंकि कुछ चीज़ें इसमें ऐसी मिलाई जाती हैं जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होती हैं, जो कि मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। अगर आप इस विधि से चिली पनीर बनाएंगे तो आपकी चिली पनीर बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी और सेहत के लिए अच्छी भी बनेगी। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं। तो सबसे पहले चिली पनीर बनाने के लिए यहाँ पर शिमला मिर्च लिए गए हैं। शिमला मिर्च को जो है काट लिया जा रहा है, थोड़ा बड़े ही काटे गए हैं शिमला मिर्च और इसे फ्राई किए जाएंगे। फिर दोस्तों प्याज काटी जा रही है। प्याज को यहाँ पर थोड़ा हल्का बड़े साइज़ के काटे गए हैं। छोटी प्याज में चार पीस किए गए हैं और जो बड़ी प्याज है उसमें आठ पीस कर दिए गए हैं। आप वीडियो में देख सकते हैं, आपको इसी तरीके से काट लेना है। और फिर पनीर को भी काट लेना है। पनीर थोड़ा पहले ही काटी जाती है क्योंकि जो इसका पानी निकलता है वो हमारा निकल जाए। इसके बाद पनीर को हम लोग फ्राई करेंगे। फ्राई करने से पहले कुछ चीज़ें इसमें डालेंगे, जैसे चिली सॉस हो गया। चिली सॉस के बाद इसमें हम लोग पिसी लाल मिर्च डाल रहे हैं तीखा करने के लिए। पिसी लाल मिर्च के बाद इसमें हम लोग हरे मिर्चे का पेस्ट डालेंगे। अगर आप तीखा कम खाते हैं तो पिसी लाल मिर्च स्किप कर सकते हैं। फिर दोस्तों इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डाला गया है। पेस्ट डालने के बाद इसमें हम लोग कुरकुरा करने के लिए कॉर्न फ्लोर डालेंगे। तो पहले हम लोग नमक डाल लेते हैं स्वादानुसार। नमक के बाद इसमें कॉर्न फ्लोर डाला जाएगा, यानी मकई का आटा। आप अरारोट भी यूज कर सकते हैं। अरारोट क्या होगा, ये हमारा कुरकुरा कर देगा। कुरकुरा करने के लिए ये हमारा यूज होता है। आप कॉर्न फ्लोर या अरारोट दोनों यूज कर सकते हैं। फिर दोस्तों इसमें नेचुरल फूड कलर डाला जा रहा है, red food colour. Food colour डालने के बाद इसे हम लोग अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों फूड कलर आप घर पर बना सकते हैं, अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं आपको बता दूंगा। गाजर और चुकंदर से आप फूड कलर बना सकते हैं। अब ये हमारी मिक्स हो चुकी है। मिक्स होने के बाद इसे हमें फ्राई करना है। तो पनीर को यहाँ पर फ्राई कर लिया जा रहा है। दोस्तों अगर आप घर पर बनाना चाहते हैं चार से पाँच लोगों के लिए तो मैं डिस्क्रिप्शन में चीज़ें दे दूंगा, कितनी मात्रा में कितनी चीज़ें लेनी है। अब यहाँ पर पनीर फ्राई किया जा रहा है, एक एक करके डाला गया है ताकि पनीर हमारी चिपके ना, और इसे चलाया जा रहा है। जब ये हमारी कुरकुरी हो जाएगी तब इसे हम लोग निकाल लेंगे और इसे बीच-बीच में हल्का सा चलाया जा रहा है ताकि ये हमारी जो पनीर है चिपके ना और अलग हो जाए। आप देख सकते हैं कुछ पनीर हमारी ऊपर आ चुकी है, इसका मतलब ये हमारी फ्राई हो चुकी है और इसे जो है निकाल लिया जाएगा। इसमें जो लहसुन अदरक का पेस्ट और कुछ चीज़ें डाली गई, इससे हमारी पनीर बहुत ही स्वादिष्ट हो गई है। इसे आप इसे सूखा भी खा सकते हैं। ये पनीर हमारी फ्राई हो चुकी है। अब इसी तरीके से दोस्तों जो हम लोगों ने शिमला मिर्च और प्याज काटी थी उसे फ्राई कर लेना है। फुल फ्राई नहीं करना है दोस्तों, ध्यान रखना है। इसे हम लोग सिर्फ हाफ फ्राई करना है। तो इसे शिमला मिर्च हमारी जल्दी फ्राई हो जाएगी, लगभग इसे एक से डेढ़ मिनट का समय लगेगा और ये फ्राई हो जाएगी। अगर आप घर पर थोड़ा बना रहे हैं तो आप इसे किसी हल्के तेल में इसे आप भून सकते हैं।
प्याज को भी इसी तरह फ्राई कर लिया गया है, आप देख सकते हैं। जब इसमें प्याज डाली गई तो प्याज हमारी अलग अलग हो गई हैं। इसे भी हमें हाफ़ फ्राई करना है। इसी तरीके जब ये हमारी प्याज ऊपर आ चुकी है और अलग अलग हो चुकी है और हाफ़ फ्राई हो चुकी है, यानी फिफ्टी परसेंट फ्राई हो चुकी है, अब इसे निकाल लेना है। प्याज भी हमारी फ्राई हो चुकी है और शिमला मिर्च भी हमारी फ्राई हो चुकी है और पनीर भी फ्राई हो चुकी है। इसका मतलब फिफ्टी परसेंट हमारी सब्ज़ी रेडी हो चुकी है। अब हम लोग इसकी ग्रेवी बनाना तैयार करते हैं। दोस्तों, यहाँ पर दो तरीके से बनाई जाएगी, एक ड्राई और एक ग्रेवी वाली। ग्रेवी वाली से आप रोटी चावल के साथ भी खा सकते हैं और सूखी जो है आप इसे ऐसे ही खा सकते हैं। यहाँ पर ये हमारी फ्राई हो चुकी हैं। अब हम लोग बनाना स्टार्ट करते हैं। तो एक कढ़ाई ली गई है, कढ़ाई में सोयाबीन का तेल डाला गया है। तेल डालने के बाद दोस्तों इसमें कॉर्नफ्लोर डाला जा रहा है, यानी मकई का आटा। और आप अरारोट भी यूज कर सकते हैं। कॉर्नफ्लोर या अरारोट में दोनों में से आप एक यूज कर सकते हैं। कॉर्नफ्लोर डालने के बाद इसे जो हल्का सा भुना गया है जब तक इसकी रोड़ी हमारी ख़त्म नहीं हो गई है। मार्केट में जो क्या होता है दोस्तों, इसे घोल कर रखा जाता है, कच्चा ही पानी में डाल दिया जाता है और पानी में डाला जाता है, जिससे हमारे पेट के लिए नुकसानदायक होता है। इसे हल्का सा भून लिया गया है। फिर दोस्तों इसमें जो है ग्रीन चिली पेस्ट डाला गया है, यानी हरे मिर्च का पेस्ट। इसके बाद अदरक का पेस्ट डाला गया है। अदरक का पेस्ट डालने के बाद इसे हम लोग हल्का सा भूनेंगे लगभग दस से पंद्रह सेकंड तक। जब ये हमारा भुन जाएगा तब इसमें कश्मीरी मिर्च डाली जा रही है। कश्मीरी मिर्च से क्या होगा, इसका जो हमारा कलर होगा अच्छा हो जाएगा। कश्मीरी मिर्च के बाद दोस्तों इसमें तीखा करने के लिए पिसी लाल मिर्च डाली गई है। पिसी लाल मिर्च डालने के बाद इसमें लहसुन का पेस्ट डाला गया है। हल्का सा इसमें लहसुन का पानी डाला जा रहा है। आप पेस्ट भी यूज कर सकते हैं। लहसुन का पेस्ट डालने के बाद इसे हम लोग चलाएंगे। दोस्तों मार्केट वाले क्या करते हैं, मार्केट में अजीनोमोटो डाला जाता है, जो हमारे सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसानदायक होता है। यहाँ पर अजीनोमोटो की जगह टमाटर का पेस्ट डाला गया है। टमाटर का पेस्ट डालने से ये हमारा बहुत ही स्वादिष्ट हो जाएगा और ये सेहत के लिए हमारा नुकसानदायक नहीं होगा। मार्केट में अजीनोमोटो डाला जाता है, जिससे हमारा जो है पेट खराब हो जाता है और आँखों के लिए बहुत ही नुकसानदायक होता है। अब इसमें जो है रेड फूड कलर डाला गया है। रेड फूड कलर डालने के बाद इसे हम लोग चलाएंगे। इससे क्या होगा, इसका जो हमारा कलर होगा अच्छा हो जाएगा। आप रेड फूड कलर को स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि हम लोगों ने कश्मीरी मिर्च डाली है। फिर दोस्तों इसमें थोड़ा सा देसी घी डाल दिया गया है। देसी घी थोड़ा ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे यूज करें और नहीं तो नहीं यूज करें। फिर इसमें स्वादानुसार हम लोग नमक डाल देंगे। नमक डालने के बाद इसे चलाएंगे। फिर दोस्तों इसमें सोया सॉस डाला जाएगा। सोया सॉस में भी दोस्तों नमक होता है, इसलिए आप नमक को थोड़ा कम ही डालें। फिर इसमें टमाटो सॉस डाला जा रहा है, इसमें भी नमक होता है, तो आप पहले नमक कम डालें, अगर बाद में चेक करके कम ज़्यादा हो तो उसे डाल सकते हैं। टमाटो पेस्ट के बाद, टमाटो सॉस के बाद चिली सॉस डाला गया है।
चिली सॉस डालने के बाद इसे हम लोग मिक्स कर देंगे। जब ये हमारा हल्का सा खौलने लगेगा तब इसमें हम लोग अपना फ्राई किया हुआ प्याज और शिमला मिर्च डाल देंगे। शिमला मिर्च डालने के बाद इसे हम लोग चलाएंगे और इसी समय हम लोग अपनी फ्राई की हुई मसाला पनीर भी डाल देंगे। पनीर डालने के बाद ये हमारा ड्राई रेडी हो जाएगा। लेकिन कुछ लोग इसे रोटी के साथ और चावल के साथ खाना पसंद करते हैं, तो उसके लिए ग्रेवी का बनाना पड़ेगा। तो मैं आगे इस वीडियो में बताने वाला हूँ। अब यहाँ पर पनीर हमारी पड़ चुकी है। पनीर के बाद डालने के बाद इसे हम लोग चलाएंगे। ये हमारी गर्म हो चुकी है, हल्का सा खौलने भी लगी है। ये ड्राई हमारी रेडी हो चुकी है। अगर आपको ग्रेवी का बनाना है तो ग्रेवी के लिए आपको काम क्या करना है, आपको इसमें पानी डाल देना है। पानी डालने से क्या होगा कि हमारी ग्रेवीदार बन जाएगी। जितना आपको पतला करना है उतना आप पानी इसमें डाल सकते हैं। यहाँ पर थोड़ा सा लगभग दो लीटर पानी डाल दिया गया है और ये हमारी ग्रेवीदार तैयार हो चुकी है। और इसे चलाया जाएगा जब तक ये हमारी खौलेगी नहीं। खौलने के बाद ये हमारी रेडी हो जाएगी। दोस्तों, कॉर्न फ्लोर या अरारोट इसलिए डाला गया है ताकि ये जो हमारी गाढ़ी हो जाए। थोड़ा सा पानी डाला गया है तो इसमें तीखा करने के लिए पिसी लाल मिर्च और डाल दी गई है। अगर आप तीखा कम खाते हैं तो अपने अनुसार इसमें डाल सकते हैं। ये सब्ज़ी हमारी चिली पनीर की रेडी हो चुकी है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी और लाजवाब होती है और सेहत के लिए भी अच्छी होगी। इसे घर पर एक बार ज़रूर ट्राई करें दोस्तों। और ये सब्ज़ी हमारी रेडी हो चुकी है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इसे लाइक करें। मैं बहुत ही कम कहता हूँ लाइक करने के लिए। अगर आपको और कोई रेसिपी चाहिए आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। और अगर आप इसे यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आप फेसबुक देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो कर लें, जिससे मैं डेली वीडियो अपलोड करता हूं आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। दोस्तों, तीखा खाने के बाद मीठा खाने का मज़ा ही कुछ और है। तो यहाँ पर रसमलाई बनाई गई है। ये बहुत ही खाने में लाजवाब है और सेहत के लिए भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। अगर आप इसे कमेंट करेंगे, लगभग पचास कमेंट आएंगे तो मैं इसकी वीडियो डाल दूंगा। और इसे बनाना बेहद ही आसान है। इसे आप फ्रिज में रख कर लगभग तीन से चार दिन तक आराम से खा सकते हैं। तो मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।